Hey guys, welcome to my YouTube channel Knowledge Adda तो आज के वीडियो में हम Inorganic Chemistry का last chapter की study करने जा रहा है जिसका नाम है अजली विलायक जिसके हम कहते हैं Non Equal Solvent तो guys आपको अपना syllabus चेक करना है और आपके syllabus में अगर इस chapter होगा तभी आप इसकी तयारी कीजिए क्योंकि देखें बहुत सारी university ऐसे हैं जहां पर ये chapter इंक्लूड नहीं है तो आप अपना syllabus एक पर जरूर देखें उसके बाद ही ये chapter की study कीजिए तो चली start करते हैं सबसे पहले तो इसका आप मतलब समझ लीजे कि अजली विलायक का मतलब क्या होता है क्योंकि water एक ऐसा चीज है जो प्रकृती में हर जगा उपस्थीत है सबसे अधिक मात्र में अगर हम देखें तो पानी जो है वो हमें हर जगा मिल जाता है और पानी की एक और वी sales गूर ये होता है कि वे विभिंड पदार्थों को जो है वो घोल लेता है और इसका जो physical properties है chemical properties है वो भी solvent होने के लिए जो है वो best है इसलिए प्रकृती का सबसे अच्छा solvent जो है वो water को माना गया है अगर हम किसी भी रजाइने का भी क्रिया की बात करें कोई भी हम chemical reaction देखें तो उसमें सबसे ज़्यादा use होने वाला अगर कोई solvent है तो वो water ही है उसके बहुत सारी विशस्ताय है उस water की जिसके कराण उसको universal solvent का जो है वो universal solvent कहा जाता है water को लेकिन इसकी study तो हम काफी टाइम से काफी टाइम से scientists लोग water की study जो है वो करते आ रहे हैं लेकिन इसके अलावा हमारे प्रकृती में ऐसे और भी विलायक मौझूद है water के अलावा जो की वो भी काफी अच्छे हैं तो उनहीं विलायकों के बारे में हम जो है वो study करेंगे जिसे अजली विलायक कहते हैं मतलब जिसमें water present नहीं है कहने का मतलब है कि water को छोड़ करके जितने भी विलायक होंगे वो आपका अजली विलायक कहलाएगा या non-equal solvent कहलाएगा तो इसका हम जो है वो definition देख लेते हैं ताकि आपको और से से clear हो जाए अजली विलायक किसे कहते हैं जल के अतरिक्त कई ऐसे विलायक हैं जिनमें जल के समान सभी गुण पाये जाते हैं मतलब इसमें ये कहा जा रहा है कि पानी के अलावा भी बहुत सारे solvent है प्रकृति में जिसे पानी के समान ही अच्छे गुण पाये जाते हैं ये भी इनके गुण जल के गुणों की भानती विक्सित नहीं होते हैं इन विलायकों को अजली विलायक और नॉन एक्वस सॉल्वेंट जो है वो कहा जाता है पुराने समय से वाटर के उपर काफी जादा प्रयोग होते आ रहा है बहुत सारे रियाक्षन होते आ रहे हैं लेकिन जो साइन्टीस्त हैं उनका ध्यान जो है वो अजली विलायक की तरब भी गया क्योंकि उन्होंने ऐसे सॉल्वेंट के बारे में भी श्टड़ी किया जो वाटर तो नहीं थे लेकिन एक अच्छा सॉल्वेंट होते थे तो उन्हीं सॉल्वेंट के बारे में हम जो है वो श्टड़ी करेंगे और इन्हीं सॉल्वेंट को जो है वो अजली विलायक या नॉन एकको सॉल्वेंट जो है वो कहा जाता है तो clear हुआ आपको अजली विलायक किसे कहा जाता है जल के तरिक्त कई ऐसे विलायक हैं प्रकृती में जिन में जल के समान सभी गुर्ण पाय जाते हैं ये सब जो चीज होता है वो आपका अजली विलायक कहलाता है तो example देख लिजे द्रव अमोनिया एनस्त्री द्रव सलफर डायोकसाइड ऐसो टू वैसे तो बहुत सारे example है बट मैं आहां पर आपको दो ही बताई हूँ आगे जब आप इस चैप्टर ने पढ़ते जाओगे तो आपको बहुत सारे non-equal solvent जो है वो पढ़ने को मिलेंगे clear हुआ आपको यह तो था पहला terms जो कि बहुत ज़ादा use होगा जली विलायक अब हम दूसरा terms देखते हैं इसमें आयनकारी विलायक मतलब ionizing solvent तो देखी यह क्या होता है जिन विलायकों का आयनन स्वता हो जाता है उन्हें आयनकारी विलायक कहते हैं इसमें आपको समझ में आई गया होगा जिसमें हम किसी पताराद कसाई से घोल सकते हैं रसानी का विलायक में जो हमारा काम आता है तो ऐसा विलायक यह ऐसा solvent जो आटोमेटिक उसका वो आयनन हो जाता है मतलब अपने आयनों में भीविभक्त हो जाता है वो आटोमेटिक ली हो जाता है तो इस ताइप का जो विलायक होता है उसे हम जो है वो आयनकारी विलायक कहते हैं इसे आटो आयोनाईजेशन की प्रक्रिया भी कहते हैं अगर हम एनस्प्री एनस्प्री को यहां पर रियाक्शन करा रहे हैं तो यह स्वता ही अपने आयनों में विभग तो हो रहा है, मतलब यहां पे अगर हम द्राव आमोणिया की बात करें तो यह गोजो एक आयन कारी विलायक, जो है वो गहलाता है अगर हम वाटर को भी देखें तो वाटर भी प्रकार का आयन कारी विलायक होता है, H2O, H2O को अगर इसमें असुद्धी मौझूद होगा तो यह अपने आयनों में ठीक स्विभगत नहीं होंगे मतलब इन्हें सुद्ध होना जरूरी है तभी यह जो है वो धन आयन, रिल्ड आयन, मतलब पॉजिटिव चार्ज, निगेटिव चार्ज आयनों में यह विभगत होंगे तो दो टम्स आपको क्लियर हुआ, सबसे ज़रा यूज होने वारा टम्स अजली विलायक क्या है पानी के अलावा और भी कितने विलायक है प्रगृति में वो अजली विलायक कहलाता है और यहाँ पर हम लोग ने आयनकारी विलायक पढ़ा, जिसे हम आयोनाइजिंग सॉल्वेंट कहते हैं आपने आयनों में विवक्त हो जाते हैं, वो आपका आयानकारी विलायक कहलाता है, तो चलिए अब हम क्या करेंगे, ये जो विलायक है, शॉल्वेंट है, उसका जो है वो हम फीजिकल प्रॉपर्टीज देखेंगे, मतलब भौती गुण क्या-क्या होते हैं, क्या के इनमें व मतलब मैल्टिंग पॉइंट एंड बॉइलिंग पॉइंट जो भी लायक समान निताप एवं दाप पर द्रव अवस्था में होते हैं उनकी उपयोगिता अधिक होते देखिए इसमें यह कहा जा रहा है कि हम उस सॉल्वेंट को एक अच्छा सॉल्वेंट मानते हैं जो एक अगर हम निम न ताप पर हुथ इसका नित्या निताप अगर न यह सम आप पर द्रव अर्वस्था में होताएं तु आधा यह हम्मे इसका निताप वायाकक। देख समें अच्छा सॉल्विंट होता है जो नॉल्मल टेम्परेशा, हो द्रव अ कल लिक्ट रुत में परेना क को जो निम नताप होने पर मतलब टैंपरेचर को जब हम इसको लो करेंगे तब अगर वो द्राव अस्था में होते हैं जैसे कि NS3, SO2 तो यह हुआ इसका गलनांक और कथनांक मतलब मैल्टिंग पॉइंट और एंड बॉइलिंग पॉइंट पहला प्रोपरडी यही है दें सेक कैम परिवर्तन के लिए उससोसित उसमा उसकी गलन उसमा होती है क्लियर हुआ हमारे पास कोई पदार्त है उसके 1g आड़ो को लेते हैैं 1g आड़ो के थोस से अगर वह लिक centre अवस्था में चैंज हो रहा है मतलब बहुत ही सिम्पल सी बात है अगर पी थोस अवस्था से ल व colorful прquisite वास्पान गया है किसी पदार्थateg स्वाइस्प परिवर्तित उसमा को एचि量 अगर बिपर शेकी प्रिवर्तन होता क्या बाँद situation स्वास्प जो भी ऐचूचित हो रहा उसे हम वास्पन वह कहा थे डहाई हो मुझे मुझें अबॉस्प जिए वम जामकों 12 वावा क्या है। इसनी और भृषीक उस्मा पहाने है। अलिए फोस से लीक्विट में परिवर्तन होने के लिए इसी है। अगर हम उसमें इसकी बात करें तो जो water और ammonia है उसका जो waspn उसमा होता है गलन उसमा होता है वो something same होता है मतलब यहाँ पे अगर हम उसकी गलन उसमा के बारे में देखें तो वो लगभग समान होता है तो देखें यहाँ पे छोटा सा कॉलम बनाई हूँ मैं तीन जीजों को बस इंक्लूट की हूँ जल, ammonia और SO2 तो चलिए देखते हैं जल का गलन उसमा यहाँ पे किलो कैलोरिम लिखा दिया है 1.43, ammonia का भी यहाँ पे 1.43 है जबकि SO2 का 1.76 है अगर हम इसके वास्पन उसमा की बात करें जल का तो 9.71, ammonia का 5.64 है और SO2 का 5.96 है तो अगर आप physical properties लिख रहे हैं तो थोड़ा सा इसका बारे में भी थोड़ा लिख देना ताकि अर्लिस पता चले तो दो आपको properties clear हुआ पहला properties हम लोगों ने क्या देखा गलांग एवं कोथनांग और दूसरा हम लोगों ने देखा गलन तथा वास्पन की गुपतु उसमा अब से लिए आगे का properties भी हम start करते है अब हम third number में देखते हैं स्यांता या जिसे हम कहते हैं viscosity तो क्या होता है स्यांता स्यांता के मतलब आप क्या समझते हो जैसे कि कैसा बता हूँ मैं जैसे कि एकदम चिपची पाहत वाला या फिर कुछ दल दल चीज जैसे कि अगर हम एक्जामपन के लिए पानी को ले तो हम इसकी स्यानता जो है वो काफी कम होती कि आपको पानी में कहीं एदम दलदला पनी या फिर चिपची पाहट इस ताइप से आपको नजर नहीं आएगा तो कहने का मतलब है कि कुछ विलायक जैसे पानी, द्राव, अमो लिया कि विसकोसिटी की बात करें तो उसमें उस ताइप से चिपची पाहट या फिर जो विसकोसिटी है वो बहुत जदा कम पाया जाता है इसलिए हम इसे एक अच्छा भी लायक मान सकते हैं क्योंकि देखें अगर हम कोई भी रियक्शन करा रहे हैं और हम इस रियक्शन पानी को यूज कर रहे हैं और अगर पानी क्या विसकोसिटी बढ़ गया तो वो रियक्शन आपको कम्प्लीट नहीं हो पाएगा मतलब अगर उसमें चिपची पाहट या फिर दल दलाहट दल टाइप से अगर कुछ इस टाइप से कुछ रियक्शन होने लगता है तो आपक से एक अच्छा सॉल्वेंट मान सकते हैं जबकि उच हायर एलकोहलों निर्जल H2SO4 की स्यानता अधीक होती है और अगर जिस भी विलायक की जिस भी सॉल्वेंट की स्यानता अधीक होती है तो हम उसे एक अच्छा विलायक जो है एक अच्छा सॉल्वेंट जो है वो नहीं म अब चौथा हम देखते हैं विद्धू चालन या इलेक्रिकल कंड़क्टिंस कोई भी विलायक कि सीमा तक आयनित हुआ है इसका संकेत उसकी विद्धू चालक्ता से मिलता है अब देखे हमारे पास यहाँ पे वाटर है और जैसे कि मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ कि य इलेक्रिकल कंड़क्टिंस से मिलता है तो यहाँ पे लिख सकते हो कि कोई भी विलायक कि सीमा तक जो है वो आयनित हुआ है मतलब किस हद तक उसका जो है वो आयनन हुआ है उसका जो भी साइन है सिम्टम जो भी संकेत है वो उसकी इलेक्रिकल कंड़क्टिंस से जो है वो मि तो विलायक के स्वता आयनन की प्रकृति उसके विले पदार्थ की अमली तथा चारी प्रकृति पर निर्भार करती है जैसे कि हमारे पास कोई भी विलायक है मालो वाटर है हमारे पास अब उसमें हम कौन सा पदार्थ घोले हैं जैसे कि हम लोग उसमें अगर हम उसमें एसिट घोले हैं कि हम उसमें बेस घोले हैं मतलब हम लोग उसमें अमल मिलाए हैं कि हम लोग उसमें छार मिलाए हैं उस पे जो है वो यह डिपेंड करता है मतलब अगर कोई भी विलायक है उसमें किस प्रकार का विले पदार्थ मिला हुए है इस पे जो है वो डिपेंड करता है क्योंकि जो पदार्थ विलायक में आयनित होकर उस विलायक को धनायन प्रदान करते हुए अमल तथा जो रनायन प्रदान करते हुए छारक कहे जाते हैं तो जैसा कि मैं आप लोगों को बताया है अगर किसी सॉल्वेंट में हम एसिट को मिलाते हैं तो वो जो है, वो हमें धन आयन प्रदान करेगा, मतलब पॉजिटिव चार्ज वाला आयन प्रदान करेगा, अगर हम उस सॉल्वेंट में छार को मिलाते हैं, बेस को मिलाते हैं, तो वो हमें जो है, वो रिड़ आयन प्रदान करेगा, मतलब निगेटिव चार्ज वाला आयन तो डिपेंड करता है कि हम उसमें क्या मिलाए हैं तो यह होता है स्वता आयनन यह जिसे हम कहते है आटो आयोनाइजेशन अगर आप लिखते हैं तो बहुत ही इतना काफी है इसके अलावा तो उतना आपको टाइम भी नहीं रहता है एक्जाम में लिखने को तो आप लोगों को साज का टॉपिक आपको क्लियर हुआ होगा इसके बाद इसी चैप्टर का मैं और भी नोट्स दूँगा जो कि आप लोगों को BSE Second Year Inorganic Chemistry के प्लेलिस्ट में जो है वो सारे नोट्स मिल जाएंगे तो चेक जरूर करें त्यमक्नी कि ए वाच जए वाच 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 आप लेखने लाच वैश एक्ट जिरूर के लोगोफ वाच आपके शोजए वाच छ्मगह पाड़ागों कि नेवाच, इस स्वाच आपके लोगोफ दूर्ड सानी सा टूर।